नवरात्रि के दौरान माता दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है, जिन्हें नवदुर्गा के नाम से जाना जाता है। प्रत्येक दिन एक विशेष रूप की पूजा होती है और ये नौ रूप देवी के विभिन्न शक्तियों और गुणों का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये सभी रूप मिलकर मानव जीवन के आध्यात्मिक और भौतिक विकास का प्रतीक हैं। आइए इन नौ रूपों का विश्लेषण करते हैं। एक, शैलपुत्री। शैलपुत्री नवरात्रि के पहले दिन की देवी हैं। वह हिमालय की पुत्री और पार्वती का प्रारंभिक रूप हैं। इनके हाथ में त्रिशूल और कमल होता है और वे नंदी बैल की सवारी करती हैं। यह रूप पृथ्वी तत्व का प्रतिनिधित्व करता है, जो स्थिरता, स्थायित्व और आत्मविश्वास का प्रतीक है। शैलपुत्री की पूजा से साधक को जीवन में स्थिरता और सुदृढ़ता मिलती है और यह मूलाधार चक्र से जुड़ी हुई है, जो हमारी जड़ों का प्रतीक है। दो ब्रह्मचारिणी ब्रह्मचरिणी दूसरे दिन देवी ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है, जो तपस्या और भक्ति का प्रतीक हैं। वह हाथ में कमंडल और जपमाला धारण करती हैं और नंगे पांव चलती हैं। ब्रह्मचारिणी का रूप त्याग, संयम और साधना का प्रतिनिधित्व करता है। यह स्वाधिष्ठान चक्र से जुड़ी हुई है, जो आत्मसंयम और आध्यात्मिक ज्ञान का प्रतीक है। इनकी पूजा करने से साधक को मानसिक शांति और धैर्य की प्राप्ति होती है। थ्री, चंद्रघंटा चंद्रघंटा। तीसरे दिन देवी चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। इनके मस्तक पर अर्धचंद्र होता है और ये एक शेर पर सवार होती हैं। इनके दस हाथों में अस्त्र शस्त्र होते हैं, जो शक्ति और साहस का प्रतीक हैं। चंद्रघंटा का रूप मणिपुर चक्र से जुड़ा होता है, जो ऊर्जा और इच्छा शक्ति का केंद्र है। इनकी पूजा करने से साधक को भय और बाधाओं से मुक्ति मिलती है और जीवन में साहस और शक्ति का संचार होता है। फोर, कूष्मांडा कुष्मांडा। कूष्मांडा देवी का रूप नवरात्रि के चौथे दिन पूजा जाता है। इन्हें सृष्टि की रचना करने वाली देवी माना जाता है। इनके आठ हाथ होते हैं, जिनमें वे कमंडल, धनुष, चक्र और गदा धारण करती हैं। कूष्मांडा अनाहत चक्र से जुड़ी है, जो हृदय का चक्र है और प्रेम, करुणा और जीवन शक्ति का प्रतीक है। इनकी पूजा से जीवन में सकारात्मक ऊर्जा, स्वास्थ्य और समृद्धि की प्राप्ति होती है। पांचवें दिन देवी स्कंद माता की पूजा की जाती है। स्कंद माता भगवान कार्तिकेय स्कंद की माता हैं। यह देवी ज्ञान और पालन पोषण का प्रतीक है। वे सिंह पर सवार होती हैं और अपनी गोद में बाल स्कंद को धारण करती हैं। स्कंद माता विशुद्ध चक्र से जुड़ी है, जो शुद्धि और अभिव्यक्ति का चक्र है। इनकी पूजा से व्यक्ति में ममता, ज्ञान और विवेक का विकास होता है।
छठी कात्यायनी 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 देवी का रूप नवरात्रि के छठे दिन पूजा जाता है। वह महर्षि कात्यायन की तपस्या के बाद उनके घर में जन्मी थीं। यह रूप साहस और युद्ध की देवी का प्रतीक है। कात्यायनी आज्ञा चक्र से जुड़ी होती हैं, जो अंतर्दृष्टि और ज्ञान का प्रतीक है। इनकी पूजा से साधक को आत्मज्ञान और दिव्य दृष्टि की प्राप्ति होती है। सेवन, कालरात्रि, कालरात्रि। सातवें दिन देवी कालरात्रि की पूजा की जाती है। यह दुर्गा का सबसे उग्र रूप है, जो अज्ञान और अंधकार का नाश करने वाली है। कालरात्रि का रूप अत्यंत भयावह है, परंतु वह अपने भक्तों को हमेशा शुभ फल देती हैं। यह सहस्रार चक्र से जुड़ी होती हैं, जो मुक्ति और परम शांति का प्रतीक है। इनकी पूजा से व्यक्ति में भय, बुराई और नकारात्मकता से मुक्ति मिलती है। एट, महागौरी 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 देवी का रूप नवरात्रि के आठवें दिन पूजा जाता है। वह उज्ज्वल और शुद्धता का प्रतीक है। महागौरी की पूजा से व्यक्ति को मानसिक और आत्मिक शुद्धि प्राप्त होती है। यह रूप तपस्या और त्याग का प्रतीक है और यह भी सहस्रार चक्र से जुड़ी होती हैं। इनकी पूजा से साधक के जीवन में पवित्रता, शांति और सुख का आगमन होता है। नाइन, सिद्धिदात्री सिद्धिदात्री। नौवें दिन देवी सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। यह देवी सभी सिद्धियों को प्रदान करने वाली हैं। उनके चार हाथ हैं, जिनमें वे कमल, गदा, चक्र और शंख धारण करती हैं। सिद्धिदात्री देवी की पूजा से साधक को सभी प्रकार की सिद्धियां प्राप्त होती हैं। यह रूप परम सिद्धि और मोक्ष का प्रतीक है और यह सहस्रार चक्र से जुड़ी होती हैं। नवदुर्गा के सभी रूप साधक को आत्मिक विकास और शक्ति के विभिन्न पहलुओं से जोड़ते हैं। इनकी पूजा से व्यक्ति आध्यात्मिक उन्नति, शांति और संतुलन प्राप्त कर सकता है।